एक लंबे समय बाद आजम खान अंतरिम जमानत पर आज जेल से बाहर हो गए हैं और बाहर आने के बाद उत्तर प्रदेश में राजनीति काफी गरमाई हुई है, क्योंकि हर कोई अब आजम खान को अपने साथ लाने में लगा हुआ है, क्योंकि 24 का चुनाव है। फिलहाल हमसे बात करने के लिए रविंद्र कुशवाहा जी हैं, भाजपा के सांसद। आ, सर, आजम खान बाहर आ गए हैं और उत्तर प्रदेश में राजनीति काफी गर्मा गई है, क्योंकि कभी शिवपाल सिंह यादव, कभी मायावती, कभी अखिलेश यादव, बीजेपी के कई सारे नेताओं का भी बयान आया है। आज भी बयान आया है कि आजम खान जेल से बाहर आए हैं, लेकिन उनको उनकी जो कर्म है उनकी सजा जरूर मिलेगी। क्या कहना है इस पर?
देखिए, ये आजम खान साहब जो जेल से बाहर आए हैं, न्यायिक प्रक्रिया के तहत उनकी जमानत हुई है और जो ये कि उनके आने से उत्तर प्रदेश की राजनीति पर कोई बहुत बड़ा असर पड़ने वाला है, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि हम लोगों को याद है 2014 के लोकसभा चुनाव, 2017 का विधानसभा का चुनाव, फिर 2019 का लोकसभा का चुनाव, तो आजम खान समाजवादी पार्टी के बड़े नेता रहे हैं रहे हैं उन्होंने भाजपा के खिलाफ कैंपेन किया है और उनके जेल के बाहर रहते भी भारतीय जनता पार्टी भारी बहुमत से सरकार बनाती रही है उत्तर प्रदेश में और केंद्र में भी हमारी सरकार ही बनती रहती है।
ठीक है, आप कह रहे हैं कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन विपक्ष के कई सारे बड़े नेता हैं, उनका ये कहना है कि एक नई इबारत लिखी जाएगी, आजम भाई बाहर आ गए हैं, शिवपाल सिंह यादव भी उसमें है, वो सुबह सुबह उनको लेने के लिए चले गए, कांग्रेस की तरफ से प्रमोद कृष्णम लगातार चक्कर काट रहे हैं, मायावती तक का ट्वीट आ गया है, तो कहीं ना कहीं कुछ एक अलग प्लान या एक अलग एजेंडा सेट करने की कोशिश है, जहां तक ऐसा लग रहा है।
देखिए, हमको लगता है कि जिस तरीके से 19 में 2019 के लोकसभा चुनाव के पर ये सपा और बसपा का गठबंधन हुआ, गठबंधन के बाद इस तरह का एक माहौल क्रिएट किया गया कि भारतीय जनता पार्टी एकदम अपने निचले पैदान पर आ जाएगी और भारतीय जनता पार्टी की सीटें नहीं निकलेगी। यहाँ तक कि रामगोपाल यादव जी का बयान आया था कि मोदी भी अपना चुनाव हार जाएंगे, लेकिन जब जनता के अंदर प्रतिक्रिया हुई और चट्टी चौराहे पर इस गठबंधन को लेकर के एक नारा लगा गांव देहात में, हाथी लाठी और सात सौ छियासी। ये नारा ऐसा लगा कि लोगों ने कहा हम तीन इकट्ठा हो गए हैं और भारतीय जनता पार्टी को हम लोग हरा देंगे। इसकी जबरदस्त प्रतिक्रिया आम जनता में हुई और उसके तहत पूरी जनता इकट्ठा हो गई और लोगों ने कहा ये तीन मिलके हरा देंगे और हम लोग तिरपन हैं, ये, ये और तीन ही मिलके हरा देंगे, कैसे हरा देंगे? और सारी जनता इकट्ठा हो गई। इकट्ठा होने के बाद आपने परिणाम देखा कि सपा बसपा जैसे मजबूत गठबंधन के बाद और चौंसठ सीट भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में जीतती है। हमको नहीं लगता है कि आजम खां के आने से रत्ती भर भी कोई असर उत्तर प्रदेश की राजनीति पर पड़ने वाला है।
आपको नहीं लगता कि मुस्लिम वोट कहीं इधर उधर जा सकता है इस बार, क्योंकि पिछली बार तो सपा में चला ही गया विधानसभा चुनाव के दौरान?
देखिए, मुस्लिम वोट काफ़ी हद तक अब धीरे धीरे जो ग्रामीण इलाके हैं वहाँ जो जन कल्याणकारी योजनाएँ हैं भारत सरकार की, उत्तर प्रदेश सरकार की, बिना भेदभाव के मिलने के कारण हम लोगों ने महसूस किया 2012 के चुनाव में कि अच्छी खासी संख्या में गरीब मुसलमान भाई भी भारतीय जनता पार्टी को वोट देने लगे हैं, यादव भाई भी वोट देने लगे हैं। तो इनके इस तरह के गठबंधन बनाने से है, क्योंकि समाजवादी पार्टी की भी सरकार को चार बार लोगों ने देखा है, तीन बार मुलायम सिंह जी थे, एक बार अखिलेश जी थे, मायावती जी चार बार रही हैं। तो एज ए तुलनात्मक जब जनता उसका अध्ययन करती है, समझती है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार हमारे लिए सबसे अच्छी है। और जो बिना भेदभाव के कोई जाति धर्म का भेद किए हुए सारी योजनाओं का लाभ जैसे जनता को देने का काम हो रहा है, इसका परिणाम है कि इतना बड़ा किसान आंदोलन खड़ा हुआ और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में और मीडिया के द्वारा ऐसा लगता था कि भारतीय जनता पार्टी तो गई, लेकिन आपने देखा कि पश्चिम से ही भारतीय जनता पार्टी मजबूती के साथ उभर के आई और हम समझते हैं कि 255 सीट अकेले भारतीय जनता पार्टी अपने सिंबल पर जीत के आई। जिस समय समाजवादी पार्टी का बहुत बड़ा आंदोलन चला था, बहुत उनकी लहर थी, तो वो दो हज़ार दो सौ बारह सीट जीते थे। हमको याद है मायावती का भी जब यह अपनी सरकार पूर्ण बहुमत की बनी थी, 207 सीट जीती थी, तो हमारी तो 255 जीत के आए इतने के बाद भी, और कंटिन्यू किया है हमने। 38 साल के बाद उत्तर प्रदेश में कोई सरकार ने कंटिन्यू किया है। ये जनता की देन है और जनता का विश्वास है मोदी जी और योगी जी के ऊपर, उसी का परिणाम है कि भारतीय जनता पार्टी 22 में जीत के आई है और 24 में भी हम समझते हैं कम से कम 78 सीट से ऊपर हम लोग चुनाव जीतेंगे।
ठीक है, एक सवाल मेरा ज्ञानव्यापी को लेकर के है। अभी अखिलेश यादव का एक बयान आया है, उन्होंने एक बयान दिया है कि भारत में पीपल के पेड़ के नीचे लाल झंडा लगा दीजिए, पत्थर रख दीजिए, टीका लगा दीजिए, मंदिर बन जाता है। ज्ञानव्यापी जैसे मुद्दे जो हैं वो बीजेपी जानबूझ के भड़का रही है ताकि हिंदू मुस्लिम में सौहार्द ना बना रहे। उन्हीं के एक सांसद हैं शफीकुर रहमान बर्क, उनका भी एक बयान आया है कि अगर इस बार बाबरी की तरह ज्ञान व्यापी में भी कुछ विवाद होता है तो हम एक नई प्लानिंग करेंगे। प्लानिंग किस तरह की ये उन्होंने नहीं बताया। और ओवैसी भी इस पर काफ़ी अडिग हैं, वो कह रहे हैं हम इस बार एक इंच ज़मीन नहीं देने वाले।
जमीन तो उनके पिताजी की है नहीं, मैंने पहले कहा है, ओवैसी की जमीन नहीं है। और दूसरी चीज़ जो अखिलेश जी ने कहा है कि कहीं भी लाल झंडा लगा करके और एक पत्थर लगा के और पूजा शुरू हो जाती है, तो उनको इस बात का भी ज्ञान होना चाहिए कि सड़क के किनारे हरा झंडा लगा करके एक मज़ार बना करके लोहबान सुलगाना शुरू करके और वहाँ पर नमाज पढ़ना शुरू हो जाता है। तो ये भी उनके ध्यान में आना चाहिए, केवल हिंदू धर्म पर नहीं आना चाहिए कि पता नहीं क्यों अपने को हिंदू मानते भी हैं कि नहीं है, वो हिंदू हैं भी कि नहीं है हमको नहीं पता चलता है। लेकिन जिस तरीके से उन्होंने एक तरह से हिंदू धर्म की एक हम कह सकते हैं कि उन्होंने जिस भाषा का प्रयोग किया है, ऐसा कोई हिंदू नहीं कर सकता है। हमारे, हम लोग हिंदू हैं, हिंदू धर्म में पैदा हुए, हिंदुस्तान में पैदा हुए हैं और ये धरती हमारी हिंदुओं की धरती है। और सही है कि जिस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये जो बंटवारा हुआ हिंदुस्तान का उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद और धर्म के आधार पर बंटवारा हुआ, मुस्लिम और हिंदू के नाम पर बंटवारा हुआ, पाकिस्तान मुस्लिम को दिया गया, हिंदुस्तान हिंदू ये हिंदुओं को दिया गया। तो ये तो सीधी सी बात है, ये तो शरणार्थी हैं, यहाँ हैं, ठीक है, सारा अधिकार उनको संविधान ने दिया है, वो बराबरी का हक है उनका, सब लोग मानते हैं, कोई इससे मना नहीं करता है। लेकिन भाई कम से कम जितने आपके आक्रांता थे, जो आक्रांता थे, जो विदेश से आए, हिंदुस्तान पर आक्रमण किया, यहाँ के लोगों को मारा काटा, बेइज्जत किया, महिलाओं को बेइज्जत किया, ऐसे आक्रांताओं को आप अपना पूर्वज मानते हैं और उनको कभी ये नहीं दे, केवल उनको भगवान श्री कृष्ण की नगरी मथुरा में जहाँ उनकी जन्मभूमि है वहीं उनकी मस्जिद बनेगी, अयोध्या में जहाँ राम जन्मभूमि है वहीं उनकी मस्जिद बनेगी, और काशी विश्वनाथ जी का जो भगवान का मंदिर वहीं उनकी मस्जिद बनेगी। हिंदुस्तान में और कहीं जगह नहीं थी उनको मस्जिद बनाने के लिए। तो आज ये पुराने जो पाप किए गए थे और जो आक्रमण थे उसको सुधारने का मौका है और वो सुधारा जा रहा है और तथ्य के आधार पर सुधारा जा रहा है। और भारतीय जनता पार्टी नहीं सुधार रही, हिंदुस्तान का सर्वोच्च न्यायालय इसको सुधारने का काम कर रहा है।
ठीक है, धन्यवाद सर बात करने के लिए। तो रविंद्र कुशवाहा जी थे, बीजेपी के सांसद। साफ तौर पर कहना है कि आजम खान जेल से बाहर तो आ गए हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश की राजनीति में उसका कोई असर नहीं होने वाला। हम एक बार फिर से 24 में बड़े अंतर से जीत दर्ज करने वाले हैं। और ज्ञानव्यापी मस्जिद पर उन्होंने बोलते हुए ये भी कहा है कि ये जमीन किसी के भी पिता की नहीं है, जैसा कि असदुद्दीन ओवैसी का बयान आया था, ये एक बड़ा बयान है। और साफ तौर पर उन्होंने ये भी कहा है कि सर्वोच्च न्यायालय इसमें पूरी तरह से नजर बनाए हुए है, फैसला सबके हित का ही होगा। कैमरा पर्सन शुभम के साथ मैं नितिन, Prime TV.